जय माता दी। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, नवरात्र का पावन पर्व चल रहा है। नवरात्र में माँ आदि शक्ति दुर्गा के नौ स्वरूपों का पूजन किया जाता है। देवी भागवत पुराण के अनुसार नवरात्रि के सातवें दिन माँ दुर्गा के कालरात्रि स्वरूप का पूजन किया जाता है। माँ कालरात्रि सदैव अपने भक्तों पर कृपा करती हैं और शुभ फल देती हैं, इसलिए माँ का एक नाम शुंभकरी भी पड़ा। माँ अपने भक्तों के सभी तरह के भय दूर कर देती हैं। देवी कालरात्रि का शरीर रात के अंधेरे की तरह काला है। इनके श्वास से अग्नि निकलती है। माँ के बाल बिखरे हुए हैं और इनके गले में दिखाई देने वाली माला बिजली की भांति चमकती है। इन्हें तमाम आसुरिक शक्तियों का विनाश करने वाला बताया गया है। देवी भागवत पुराण के अनुसार माँ के तीन नेत्र ब्रह्मांड की तरह विशाल व गोल हैं, जिनमें से बिजली की भांति किरणें निकलती रहती हैं। माँ के चार हाथ हैं, जिनमें एक में खड़ग अर्थात तलवार है तो दूसरे में लोह अस्त्र है। तीसरा हाथ अभय मुद्रा में है और चौथा वर मुद्रा में है। माँ का वाहन गंधर्व अर्थात गधा है, जो समस्त जीव जंतुओं में सबसे ज्यादा परिश्रमी और निर्भय होकर अपनी अधिष्ठात्री देवी कालरात्रि को लेकर इस संसार में विचरण करा रहा है। देवी का यह रूप रिद्धि सिद्धि प्रदान करने वाला है। दोस्तों, माँ कालरात्रि का पूजन नवरात्र में सप्तमी तिथि को किया जाता है। इस बार नवरात्र की सप्तमी तिथि मंगलवार के दिन है। मंगलवार के दिन सप्तमी होने से इसका महत्व और ज्यादा बढ़ गया है, क्योंकि मंगलवार का दिन बजरंग बली को समर्पित है। बजरंग बली माता रानी के लांगुर हैं। नवरात्र में कन्या पूजन के दौरान कन्याओं के साथ एक लांगुर को भी अवश्य ही भोजन कराया जाता है। उसके बिना कन्या पूजन पूर्ण नहीं माना जाता। इसी तरह माता रानी का पूजन करने के साथ साथ माँ के लांगुर यानी कि बजरंग बली का पूजन भी अवश्य ही किया जाता है। इससे माता रानी अपने भक्तों पर जल्द ही प्रसन्न हो जाती हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको मंगलवार और नवरात्र की सप्तमी के इस शुभ संयोग पर करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से इस उपाय को करने से न केवल माता रानी की कृपा प्राप्त होगी, माता रानी के साथ ही माता रानी के लांगुर यानी कि बजरंग बली की भी आपको असीम कृपा प्राप्त होगी।
इस उपाय को करने से माता रानी और बजरंग बली की कृपा से समस्त संकटों से मुक्ति मिलती है। धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाती हैं। कार्यों में आ रही रुकावट दूर होती है, बिगड़े काम बनने लगते हैं और माँ कालरात्रि और बजरंग बली का असीम आशीर्वाद प्राप्त होता है। दोस्तों, माँ कालरात्रि का पूजन नवरात्र में सप्तमी की रात्रि को किया जाता है, इसलिए यह उपाय भी आपको सप्तमी की रात्रि को करना है। उपाय करने के लिए स्नान करके या शुद्ध होके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। दोस्तों, माँ कालरात्रि और बजरंग बली दोनों को ही लाल रंग अति प्रिय है, इसलिए हो सके तो लाल रंग के वस्त्र धारण करें। सप्तमी की रात्रि सिद्धियों की रात्रि कही जाती है। माना जाता है कि नवरात्र की सप्तमी की रात्रि के समय जो पूजा या उपाय किए जाते हैं वह बहुत ही जल्दी सिद्ध हो जाते हैं। माना जाता है कि माता रानी की आंख सप्तमी की रात्रि को खुलती है और जो भक्त सप्तमी की रात्रि को माता रानी का पूजन कर रहे होते हैं, माँ की उन पर असीम कृपा होती है। अब अपने मंदिर के सामने या माता रानी की चौकी के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। फिर माता रानी और बजरंग बली को प्रणाम करें। अब आप एक दीपक लें। इसके लिए आप पीतल का, मिट्टी का या फिर आटे का दिया भी ले सकते हैं। आटे का दिया लेने के लिए आप शुद्ध जल से बिना नमक का आटा मलें और उससे दिया तैयार करें। अब माता रानी के सामने हल्दी में रंगे हुए थोड़े से साबुत चावल रखें। उसके ऊपर आप इस दिए को रखें। दिए में आप रुई की बाती लगाएं और तिल का तेल भरें। तिल का तेल, जिसे मीठा तेल भी कहा जाता है, आपको दीपक में वह तेल डालना है। अगर वह ना हो तो आप साफ सरसों का तेल भी दीपक में डाल सकते हैं। अब आप एक साबुत फूल वाली लौंग लें जो पूजा में इस्तेमाल होती है। ध्यान रखें, टूटी हुई लौंग ना लें। अब इस लौंग को आप हाथ में लेकर माँ कालरात्रि को प्रणाम करें और बजरंगबली को प्रणाम करें। इसके बाद इस लौंग को आप दीपक में डाल दें। अब आप माँ कालरात्रि और बजरंगबली को गुड़ का भोग लगाएं। गुड़ माँ कालरात्रि और बजरंगबली को अति प्रिय है। गुड़ का भोग लगाने से बजरंगबली और माँ कालरात्रि जल्द ही प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों के संकट दूर करते हैं। गुड़ ना हो तो आप शक्कर या किसी फल मिष्ठान का माँ कालरात्रि और बजरंगबली को भोग लगाएं। इसके बाद माँ कालरात्रि के इस सिद्ध मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र है ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ओम कालरात्रि देव्य नमः।
ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ओम कालरात्रि देव्य नमः। इस मंत्र का आप स्फटिक की माला पर जाप करेंगे तो अति उत्तम रहेगा। स्फटिक की माला ना हो तो आप अन्य किसी माला पर या फिर मिश्री के दानों पर इस मंत्र का जाप कर सकते हैं, या उंगलियों पर भी गिनकर आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। इस मंत्र का जाप करने के बाद आप हनुमान चालीसा का पाठ करें। हनुमान चालीसा का पाठ करने के बाद आप माँ कालरात्रि और बजरंग बली की आरती करें। ध्यान रखें, आरती करते समय आप दीपक हाथ में उठाकर पहले माँ कालरात्रि की आरती उतारें और फिर बजरंग बली की आरती उतारें। अब बजरंग बली और माँ कालरात्रि को हाथ जोड़कर प्रणाम करें। अपनी सारी परेशानियां, सारी तकलीफ आप माँ कालरात्रि और बजरंग बली से कह दें और सभी कष्टों, संकटों को दूर करने की प्रार्थना करें। मनोकामना पूर्ति की भी प्रार्थना करें। अब जब दीपक पूर्ण हो जाए तब माँ कालरात्रि और बजरंग बली को आपने जो भोग लगाया है उसे प्रसाद के रूप में अपने परिवार सहित ग्रहण करें। ऐसा करने से माँ कालरात्रि और बजरंग बली का आशीर्वाद आपके परिवार के सभी सदस्यों को भी प्राप्त होगा। ध्यान रखें, माँ कालरात्रि और बजरंग बली की आरती उतारने के बाद आप खुद इस दीपक से आरती ना लें। अगले दिन सुबह उठकर स्नान करने के बाद दीपक में जो लौंग है, इस लौंग को आप अपने घर में किसी गमले में या साफ स्थान पर मिट्टी को खोदकर उसमें दबा दें। माता रानी का यह स्वरूप शत्रु और दुष्ट का संहार करने वाला है। मान्यता है कि पूरे विधि विधान से माता रानी की पूजा करने से माँ अपने भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण करती हैं। यही नहीं, माँ के भक्तों को किसी भी भूत, प्रेत या बुरी शक्ति का भय नहीं सताता। सप्तमी और मंगलवार के इस शुभ संयोग पर माता रानी और बजरंग बली का इस तरह पूजन करने से माता रानी बजरंग बली की कृपा से धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाएंगी, जीवन में आ रही रुकावटें दूर हो जाएंगी, बिगड़े काम बनने लगेंगे। इसके साथ ही माँ और बजरंग बली की कृपा से आपको भूत, प्रेत या बुरी शक्ति का भय भी नहीं सताएगा। आपके शत्रु भी शांत हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आपने अपने घर में घट की स्थापना की है तो आप माँ कालरात्रि की पूजा करने से पहले सबसे पहले घट का पूजन अवश्य ही करें। घट में विराजमान भगवान श्री गणेश, नवदुर्गा माँ, नवग्रह, समस्त तीर्थों और समस्त देवी देवता का पूजन करें। उनके सामने दिया जलाएं। इसके बाद ही आप माँ कालरात्रि और बजरंग बली का पूजन करें। इस दिन माँ की आंखें खुलती हैं और भक्तों के लिए देवी माँ का दरवाजा खुल जाता है। इसलिए आप सभी नवरात्र की सप्तमी की रात्रि को माँ कालरात्रि का पूजन अवश्य ही करें। देवी भागवत पुराण के अनुसार माता कालरात्रि की पूजा करने वालों के लिए इस जगत में मौजूद कोई भी चीज दुर्लभ नहीं होती। माता अपने भक्तों की हर मुराद पूरी करती हैं। आदि शक्ति माँ अपने भक्तों के कष्ट का अतिशीघ्र निवारण कर देती हैं। माँ कालरात्रि का पूजन लोग तांत्रिक विद्या के लिए भी करते हैं, लेकिन ध्यान रखें कभी किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए माँ कालरात्रि का पूजन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपको माँ कालरात्रि के क्रोध का सामना करना पड़ेगा। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय माता दी। Thanks for watching. Radhe Radhe.